जीवन ही कर्म हैं अगर आप कर्म रहिद बनना चाहते हैं तो ऐसी कोई चीज नहीं है तो आपको क्या लगता है हम आपके साथ क्या करने की कुशिश करते रहे हैं इनर इंजिनेरिंग से अचानक आपको जीवन और आजादी का एक नए आहसास होने लगा ऐसा लाखों लोगों के साथ हुआ है मुझे पता है बस इतना हुआ था कि हमने आपको छोटे छोटे साधन दिये जिन से आपने नए कर्म का निर्मान बंद कर दिया और अचानक इतना शांदार महसूस हुआ इसे देखने के कई तरीके हैं मैं किस तरह से काम करूँ कर्म यानी चलिए इसे समझते हैं कर्म का मतलब सिर्फ दुनिया में कुछ करना ही नहीं है आप यहां बैठे हैं आप कर्म कर रहे हैं यहां बैठने का कर्म शरीर काम कर रहा है यह सांस ले रहा है oxygen अंदर ले रहा है carbon dioxide बाहर छोड़ रहा है पेड आपको आश्रवाद दे रहा है क्योंकि आप परियाब carbon dioxide बाहर निकाल रहे हैं मान लिजी कि आपने उसे भी अपने अंदर जमा कर लिया और एक हीरा बनाया ताकि आप इसे किसी को दे सकें नहीं नहीं, carbon ही तो है फिर पेड आपको देखेगा और कहेगा आप किस तरह के गवार है आप carbon dioxide भी बाहर नहीं छोड़ रहे ये एक तरह का कर्म है, मैं आपको बता रहा हूँ तो अगर आप यहाँ बैट कर सांस लेते हैं तो जहां तक पेड की बात है आप एक अच्छा कर्म कर रही है आपको नहीं पता आप जागरुख भी रह सकते हैं पेड मुझे oxygen दे रहा है मैं carbon dioxide दे रहा हूँ क्या इसका मतलब ये है कि आपको जोड़ से सांस लेनी होगी ऐसा कुछ भी नहीं है आप बस सांस लीजिए ये वैसे भी हो रहा है तो शाररिक कर्म हो रहा है मान से कर्म ज्यादा तर इंसानों के लिए हमेशा होता रहता है लगबग हर समय भावनात्मक कर्म हो रहा है उजा कर्म हो रहा है नहीं तो आप जीवित नहीं होते तो कर्म हो रहा है ये सिर्फ आपके द्वारा जागरुकता से किया काम नहीं है ये बस हो रहा है जीवन ही कर्म है अगर आप निशकर्म बनना चाहते हैं लोग सोचते हैं कि इसका मतलब है कोई कर्म नहीं अगर आप कर्म रहिद बनना चाहते हैं तो ऐसी कोई चीज नहीं है, आप बहुत कम कर्म वाले बन सकते हैं, तो क्या एक आलसी आदमी निश्क कर्म है? नहीं, नहीं, आलस बहुत सारा कर्म है, क्योंकि आलसी बनने के लिए बहुत काम करना पड़ता है, कहने का मतलब आपको हर चीज के लिए बहुत सारे स्पष्टी करण तैयार करने होंगे और खुद को ये विश्वास दिलाना होगा कि आपको इस बारे में कुछ भी करने की जरूरत नहीं है अभी वाइरस फैल रहा है आपके आसपास कोई मर रहा है आपको अपने अंदर कुछ न कुछ करना होगा ताकि आप उसके प्रती रिस्पॉंड ना करें वरना उसके प्रती रिस्पॉंड करना आपके लिए स्वभाविक है तो आलसी होना निश्कर्म नहीं है वैसे एक योगी लगभग एक हाइबर निशन की अवस्था की तरह बन सकता है जहां सब कुछ बहुत कम हो लेकिन फिर भी वो कर्म से मुक्त नहीं है शायद वो प्रती मिनट कम संख्या में सांसे ले रहा हो आप शायद प्रती मिनट 12 से 15 सांसे लेते हैं जब कोई यूँ ही बैठता है तो उनके लिए शायद वो कम होकर तीन सांसे या शायद 6 या 8 हो जाएं लेकिन आप उससे नीचे नहीं जा सकते आप कुछ समय के लिए रोग भी सकते हैं लेकिन ये सिर्फ कुछ समय के लिए है अगर आप बिना सांस के रहें इसे रोग कर नहीं सिर्फ मेटाबॉलिजम को कम करके तो धीरे धीरे करम का एक अलग स्तर शरीर में गती पकड़ने लगेगा जब ये गती पकड़ता है तो आप वैसे भी सांस लेंगे ये फिर से सांस ना लेने की स्थिती में जा सकता है और फिर से वापस आएगा तो इस तरह से आप इसे कम कर सकते हैं लेकिन फिर भी आप मुक्त नहीं है आपको उठना होगा थोड़ा पानी पीने के लिए ये अपने मूँ में कुछ डालने के लिए जब आप कुछ अंदर डालते हैं तो कुछ बाहर भी निकलेगा ये सारी चीज़ें कर्म है तो इससे निपटने का तरीका क्या है तो आपको क्या लगता है हम आपके साथ क्या करने की कुशिश करते रहे हैं Inner Engineering से आपको क्या लगता है कि ये क्या है ये बस यही है आप मेंसे कई लोग आप मेंसे लगभग सब ही जब आपने Inner Engineering ऑनलाइन कारेकरम भी किया आपने अभी भी कोई अभ्यास नहीं सीखा था या आपने कारेकरम के पहले दो दिनों में हिस्सा लिया कोई अभ्यास नहीं हम आपके साथ अभी भी बातें ही कर रहे थे अचानक दो दिनों के बाद अचानक आपको जीवन और आजादी का एक नया हैसा होने लगा ऐसा लाखों लोगों के साथ हुआ है मुझे पता है अचानक आप चमकने लगे इसलिए नहीं क्योंकि आपका सारा पुराना कर्म चला गया बस इतना है कि उन दो दिनों में आपने बहुत ज्यादा नया कर्म नहीं बनाया अचानक ये इतना हलका और शांदार लगता है क्योंकि आप खुद के उपर गहर जरूरी बोज नहीं बना रही है तो वो ट्रिक क्या थी इसके कई आयाम हैं अभी मैं उन सब में नहीं जाऊंगा सरल सी चीज बस ये है आपकी रिस्पॉंड करने की ख्शमता देखिए मैं इस बारे में कुछ करूं या ना करूं अगर मैं इस बारे में सोचता हूं फिलहाल कई लोग इसके साथ संगर्श कर रहे हैं मान लीजे कि यहाँ पर कोई कहीं पास में स्वभाग्य से ये हमारी पंचायत एलाके तक नहीं पहुचा है हम स्थिती को बहुत कस कर मैनेज कर रहे हैं आसपास कहीं किसी को इन्फेक्शन नहीं है तो कोईमबतूर में कुछ लोग है तो मान लीजे कि वहाँ किसी को इन्फेक्शन है अब मुझे कुछ करना चाहिए या नहीं मैं क्यों करूँ दूसरे लोग करेंगे हमें क्या पता कि वो लोग कौन है उनके परिवार वाले होंगे उन्हें करने दो लेकिन अगर हम बस उस आदमे की पीड़ा को आपके सामने रख दें तो आपको कुछ न करने के लिए बहुत सारा काम करना होगा लेकिन आप जिस भी तरह से रिस्पॉंड कर सकते हैं उस तरह से रिस्पॉंड करने के लिए हर कोई जाकर हर किसी की जान नहीं बचा सकता लेकिन कम से कम जो आप से होता है वो कीजिए ये बहुत सरल है आपको जितना कर्म करना पड़ेगा मानसिक कर्म वो नाठकी रूप से कम हो जाएगा आपके मन के अंदर सिर्फ इसलिए क्योंकि आपके रिस्पॉंस में कोई भेदभाव नहीं रहा रिस्पॉंस में कोई भेदभाव नहीं है लेकिन ये बात काम के साथ लागू नहीं होती क्योंकि आप सारा काम करने का बीड़ा नहीं उठा सकते काम आप हमेशा सोच समझ कर करते हैं क्योंकि काम करने के लिए कई चीजों की जरूरत होती है शाररेक्षमता, उर्जा, बुद्धिमत्ता, काम करने के साधन, काम करने के लिए समय, कई चीजें शामिल है ये सभी चीजें सीमित मात्रा में होती है कोई भी व्यक्ति अंधा धुन्द काम नहीं कर सकता अगर वो अंधा धुन्द काम करते हैं तो वो बहुत जल्दी मर जाएंगे और वो भी बुरा कर्म है हाँ, ये है गतिविती अंधा धुन नहीं होती लेकिन हमारा रिस्पॉंस बिना किसी भेदभाव के होता है वो चाहे कुछ भी हो मैं कुछ करना चाहूंगा अगर हो सकेगा तो हम हर संभव चीज़ करेंगे जो नहीं हो सकता कम से कम हमारा थोड़ा सा इरादा है सिर्फ उस एक वजह से आप कारिक्रम में आए और आपको उस तरह की आजादी का हैसास हुआ लोग मुझसे पूचते रहे हैं सद्गुरु योग के अभ्यास के बिना आउनलाइन कारिक्रम कैसे काम करेगा मैं चाहता हूं कि आप जान लें कि शांभवी की दीक्षा के लिए आने से पहले ही आप शांदार महसूस कर रहे थे सिर्फ इसलिए क्योंकि आपने नए कर्म बनाने बंद कर दिये थे उन तीन चार दिनों में पुराना कर्म चला नहीं गया था बस इतना कि नया बोज नहीं बन रहा है पुराने कर्म के लिए दरसल जीवन जीना ही काफी है यहां बैट कर सांस लेना जीना, दिल का धड़कना यह पुराने कर्म के विसर्जन की शुरुआत के लिए काफी है कुछ चीजों को थोड़े और धक्के की जरूरत होती है लेकिन ज्यादा दर चीज़ें बस यूँ ही चली जाएंगी अगर आप बस यहां बैट कर यूँ ही सांस लेते हैं जीते हैं, दिल खुद ही धड़केगा आपको कुछ भी नहीं करना है यह आप कर रहे हैं आप मेंसे कुछ लोग सोचते हैं कि आप सब कुछ कर रहे हैं जब लोगों की सेहत की बात आती है तो उनके साथ एक बड़ी समस्या है क्योंकि अब हर कोई एक इंटरनेट डॉक्टर है उन्होंने बहुत सारी रिसर्च कर रखी है डॉक्टरों का बुरा हाल है क्योंकि आने वाले हर मरीज को बिमारी के बारे में डॉक्टर से भी ज्यादा पता होता है डॉक्टर को कुछ ज्यादा गहरी बातें पता है क्योंकि उसने पढ़ाई करने में 9-10 साल लगाए है और उसके पास मरीजों के इलाज का अनुभव है लेकिन ये लोग इंटरनेट पर पढ़ लेते हैं जैसे ही उन्हें पता चला कि उन्हें ये वाली बिमारी है उन्होंने पिछले तीन दिनों में इंटरनेट पर मौजूद सारी चीज़ें पढ़ ली है और अब हर तरह के सवाल वे अपने खुद के प्रिस्क्रिप्शन के साथ जाते हैं मुझे ये वाली दवाई दीजे मैं दूसरी कोई दवाई नहीं लूँगा इस तरह से कई सारे लोग डॉक्टर्स के पास आकर कह रहे हैं मैं ये दवाई नहीं लूँगा सिर्फ ये वाली दवाई लूँगा इन्हें बड़ा पढ़ा लिखा मरीज माना जाता है बहुत ही ज्यादा पढ़े लिखे मरीज का मतलब है कि आप जिन्दगी बर मरीज ही रहेंगे आपको ये समझना होगा हाँ अगर आप जिन्दगी बर एक डॉक्टर रहते हैं तो ये अच्छी बात है अगर आप जिन्दगी बर मरीज बने रहते हैं बहुत पढ़े लिखे मरीज तो इसका क्या तुक है ऐसा सिर्फिस लिए है क्योंकि आपको लगता है कि आप ये कर रहे हैं तुक तुक आपको करना होगा आपको चेक करना होगा कि दिल कितनी बार धड़क रहा है, हर कोई एक बैंड पहने रहता है, तो लोग मुझसे पूछते हैं, सद्गुरू, आपको एक मास्टर चेक अप करवाना चाहिए, यह जरूरी है, मैं कहता हूँ क्या, हर साल मैं, मैं हिमाले में ट्रेकिंग करता मैं तिब्बत में हूँ, मैं कहलाश जा रहा हूँ, यही मेरी मजबूती की परिक्षा है, अगर मैं सफल नहीं होता, तो आप मुझे हिमाले में ही दफना दीजे, बस, वरना आप जीते हैं, क्योंकि अगर आप खुद पर थोड़ा ध्यान देते हैं, तो आप जान जाते हैं कि क्या हो रहा है, अगर आप पाते हैं कि कुछ गड़बड है, फिर डॉक्टर के पास जाएए, और उस बारे में थोड़ी ज्यादा क्वालिफाइड सलाह ले लीजि और ये एक बहुत बुरा कर्म है, इस कर्म का आपके उपर एक लंबा असर रहेगा, तो इनर इंजिनरिंग के पहले तीन दिनों में बस इतना ही हुआ था, चाहे वो ऑनलाइन था या क्लास में, बस इतना हुआ था कि हमने आपको छोटे-छोटे साधन दिये, जिन से आपन कितना शांदार महसूस हुआ, आपने वो छोटा सा होमवर्क किया, ठीक है, छोटा सा होमवर्क, आज क्या क्या हुआ, लिखने के लिए पांच चीजें, सिर्फ उस होमवर्क की वजह से, आपने ध्यान दिया कि आप क्या कर रहे हैं और क्या नहीं कर रहे हैं, अचानक पर इतना असर हो सकता है, अगर आप थोड़ा और ध्यान देते हैं इस लॉकडाउन के समय में, तो आप सीख सकते हैं कि कैसे कर्म न बनाएं, बस इतना कि आपके रिस्पॉंस में कोई सीमा नहीं है, आप तैमत कीजे कि क्या रिस्पॉंड करने के लायक है, क्या रिस्पॉ बच्चा, चाहे कुछ भी हो, आप रिस्पॉंड कीजे, क्या आपको कुछ करना होगा, नहीं, काम, हमेशा सोच समझ कर किया जाता है, क्योंकि काम में उन चीजों की मात्राएं शामिल हैं, जो असीमित नहीं है, हमारी उर्जा असीमित नहीं है, हमारी बुद्धी असीमित होते हैं लेकिन हमारी रिस्पॉंड करने की क्षमता असीमित है ये एक चीज बस ये एक चीज अगर आप करते हैं तो आप आज कोई कर्म नहीं बनाएंगे आप बोच को नहीं बढ़ाएंगे बस बोच को न बढ़ाना आप देखेंगे कि ये मुक्ती जैसा महसूस होगा आप इस तरह का नुकसान खुद को पहुचा रहे हैं आपको क्या लगता है कि जब आप एक बच्चे थे तब आप ऐसे थे कर्म तब भी आपके पास था तब भी आप हस रहे थे अब आप ऐसे बन गए हैं अरे वाइरस सद्गुरू वाइरस उससे पहले भी वाइरस के आने से पहले भी ज्यादा तर लोग इतने गंभीर दिख रहे थे मानो वो कबर से निकले हूं हाँ ऐसा इसलिए है क्योंकि हर दिन ये बकляется एकठी हो रही है लगातार हर दिन जो कुछ भी होता है आप एकठा करते जाते हैं एकठा करते जाते हैं कुछ होता है, कुछ नहीं होता है आप हर चीज के लिए अपने भीतर एक जहमेला बना लेते हैं और उस जहमेले का बोज वो बस कच्रा है आप एक कच्रे की ट्रक की तरह हैं मैं आपको बता रहा हूँ हाँ लेकिन अभी लॉकडाउन चल रहा है आपको कोई नया कच्रा नहीं उठाना है लॉकडाउन के बारे में ये एक अच्छी बात है आप बस यूँ ही आप चुनिये मत आप हैं ही कौन आप ये तै करने वाले कौन होते हैं कि कौन सी चीज आपके ध्यान के काबिल है और कौन सी नहीं जिसने भी ये सब बनाया जिसने भी ये सब बनाया या एक हाती, या एक बाग एक छोटा सा प्राणी, एक छोटा सा प्राणी वहाँ चल रहा एक छोटा सा कीड़ा क्या वो आपसे ज्यादा सुन्दर है? हेलो? आपने हर तरह के नकली रंग लगा रखें हैं वे सब ही, वे खुद ही बड़े रंग विरंगे हैं तो जिसने भी बनाया क्या स्रिष्टी ने इन छोटे-छोटे प्राणियों पर आपसे कम ध्यान दिया है? नहीं तो फिर आप ये ताय करने वाले कौन होते हैं कि किसके प्रतिरिस्पॉंड करना है, किसके प्रतिरिस्पॉंड नहीं करना आपकी रिस्पॉंड करने की क्षमता को हमेशा अहसीमित होना चाहिए अगर आपको मेरी बात समझ नहीं आ रही है हम अभी आकर आपको नहीं सिखा सकते Inner Engineering Online उपलब्ध है बस इन तीन दिनों को देखिए पहले तीन दिन उसमें जो कहा गया है उसे अपने भीतर समाने दीजिए उसमें भीग जाईए पूरी तरह से आप देखेंगे कि तीन से चार दिनों के अंदर आपको लगेगा कि आप उड़ रहे हैं सिर्फ इसलिए क्योंकि कोई नया कच्रा नहीं है ऐसा ही महसूस होता है तो कृपिया ऐसे संभव बनाईए इसकी कोई जरूरत नहीं है कि आप अपने सर के उपर कच्रे का धेर बढ़ाते रहें झाल